ब्रह्म मुहूर्त आध्यात्मिक, शारीरिक और मानसिक सभी प्रकार से महत्वपूर्ण होता है। सामवेद में भी इसका उल्लेख मिलता है। साथ में अक्सर आपने अपने बड़े बुजुर्गों से भी सुना होगा कि ब्रह्म मुहूर्त में उठकर अपने दिनचर्या शुरू करने से जीवन में सफलता मिलती है। तो आखिर ब्रह्म मुहूर्त का सही समय क्या है? ब्रह्म मुहूर्त में किए गए कार्य सिद्ध क्यों होते हैं? ब्रह्म मुहूर्त में देव शक्ति कैसे दर्शन देती है और वैज्ञानिक रिसर्चेज इसके बारे में क्या बोलती है? इन सब प्रश्नों का उत्तर जानेंगे आज के इस वीडियो में। पर उससे पहले जय भोलेनाथ दोस्तों, मैं मंजू कुमार अपने शिव परिवार चैनल में आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नई नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मित्रों, ब्रह्म मुहूर्त और प्रकृति का गहरा नाता है। इस समय में पशु पक्षी जाग जाते हैं। यह प्रतीक है उठने का, जागने का। प्रकृति हमें संदेश देती है कि निद्रा का त्याग करके ब्रह्म मुहूर्त में उठो और अपने दैनिक कार्य में लग जाओ। शास्त्रों के अनुसार ब्रह्म मुहूर्त में उठने से व्यक्ति को सुंदरता, धन दौलत, बुद्धि, अच्छी स्वास्थ्य, लंबी आयु आदि की प्राप्ति होती है। सामवेद के अनुसार व्यक्ति को सूर्योदय से पहले ही शौच और स्नान आदि करके भगवान की भक्ति करनी चाहिए। तीन बजे से पाँच बजे के बीच का जो समय होता है वो ब्रह्म मुहूर्त का समय होता है। ब्रह्म मुहूर्त में देव शक्तियाँ धरती पर आगमन करती हैं। जितने भी मंदिर होते हैं उन मंदिरों के पट खुल जाते हैं ब्रह्म मुहूर्त में और पूजा पाठ शुरू होती है और वहां पर की गई पूजा का फल आपको बहुत जल्दी प्राप्त होता है। हवन या मंत्र जाप अगर ब्रह्म मुहूर्त में कीजिए तो उसका फल अनंत मिलता है आपको, क्योंकि जो ब्रह्मांड से ऊर्जा बरसती है धरती पर वो आपके ब्रह्म मुहूर्त में ही बरसने शुरू होती है। और उसी ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए जितने साधक, जितने भगत होते हैं वो ब्रह्म मुहूर्त में पूजा करते हैं। जब आप पूजा पाठ, मंत्र जाप करना शुरू करते हैं तो आपकी ऊर्जा ब्रह्मांडीय ऊर्जा से मिल जाती है और जो वो देवता हैं जो अपने लोक में विराजमान हैं उन तक आपकी बात पहुंचती है और वो खींचे चले आते हैं आपकी तरफ। ब्रह्म मुहूर्त में बहुत कम लोग पूजा पाठ कर पाते हैं, क्योंकि लोग आलस करते हैं, उनका मन ही नहीं करता उतनी सुबह उठने के लिए। ब्रह्म मुहूर्त का जो समय है, जिसको अमृत बेला कहा गया है, अमृत बेला दोनों तरीके से कहा गया है। पहला इसलिए कि ब्रह्म मुहूर्त में वायु बिल्कुल शुद्ध होती है। शुद्ध वायु आपके शरीर में जाकर आपको शुद्धता प्रदान करती है। दूसरा इसलिए कहा गया है कि जो ब्रह्मांड ऊर्जा होती है, ईश्वरीय ऊर्जा होती है, वो आपकी आत्मा में जाकर आपकी आत्मिक ऊर्जा को शुद्ध करती है, ताकि आप तेजस्वी बनो, आपका ओहरा जो है बहुत मजबूत हो। ब्रह्म मुहूर्त में उठने वाले लोगों के अंदर कभी भी नकारात्मक शक्तियां या नकारात्मक विचार नहीं आते हैं। ब्रह्म मुहूर्त में उठने वाले लोग सकारात्मक ऊर्जा से भरे रहते हैं। उन लोगों की रक्षा देव शक्तियां करते हैं। अधिकतर लोगों को देवी देवताओं का दर्शन ब्रह्म मुहूर्त में ही होता है। जब भी साधक से प्रसन्न होकर देवी देवता उनको दर्शन देते हैं तो समय ब्रह्म मुहूर्त का ही होता है। ऋग्वेद में लिखा हुआ है, सूर्योदय से पहले उठने वाला इंसान
स्वस्थ रहता है।
कोई भी बुद्धिमान इंसान इस समय को सोकर व्यर्थ नहीं करेगा। इस समय उठने वाले लोग हमेशा सुखी और पूरे दिन ऊर्जावान बने रहते हैं। आयुर्वेद के अनुसार ब्रह्म मुहूर्त में उठने से मानसिक तनाव, अनिद्रा, चिंता और निराशा जैसी विभिन्न मानसिक बीमारियां दूर होती है। इस तरह हिंदू धर्म ग्रंथों में ब्रह्म मुहूर्त का महत्व बहुत बार बताया गया है। दुनिया का हर धर्म ग्रंथों में इस समय को महत्वपूर्ण ही बताया गया है। ब्रह्म मुहूर्त का धार्मिक महत्व भी है। महर्षि वाल्मीकि द्वारा रचित रामायण के अनुसार रावण की लंका में स्थित अशोक वाटिका में हनुमान जी ब्रह्म मुहूर्त में ही पहुंचे थे और उन्होंने सीता माता द्वारा किए जा रहे मंत्र उच्चारण की आवाज सुनी और सीता माता से जाकर मिले। ब्रह्म मुहूर्त में पहुंचने से उनका काम आसान हो गया था। तो ये थी ब्रह्म मुहूर्त के बारे में विशेष जानकारी। मुझे पूरा भरोसा है कि आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। भगवान भोलेनाथ आप पर और आपके पूरे परिवार पे अपनी कृपा बनाए रखे, इसी कामना के साथ फिर मिलती हूँ नई वीडियो में। तब तक के लिए जय भोलेनाथ।